Hi guys, welcome back your session. स्वागत है आपके अपने YouTube channel all study 99 में। जी हाँ गाइस, आज हम बात करेंगे कंप्यूटर वन लाइनर क्वेश्चंस के बारे में। जी हाँ गाइस, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं अपन जो है कंप्यूटर को, कंप्यूटर बेस्ड जो सारे क्वेश्चंस हैं। हम यहाँ पे मैराथन चल रहा है सेशन, यहाँ पे सेशन टू चल रहा है आपका। जी हाँ गाइस, तो हम इसी तरह से जो है क्वेश्चन बाय क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे और यहाँ पे फंडामेंटल चीज़ें जो होती है यहाँ पे हम कंप्यूटर के बारे में अपन जानेंगे। जी हाँ गाइस, तो बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पहले की। जी हाँ गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा पहला क्वेश्चन है। सॉरी गाइस, यहाँ पे थोड़ा पेज जो है स्लाइड हो गया ये। जी हाँ बिल्कुल राइट, ओके। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर परम है। जी हाँ गाइस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का जो होता है सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर कौन है? परम। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जी हाँ गाइस, इसे आप नोट करिए या राइट डाउन करिए, लेकिन आप इसे इस क्वेश्चन को याद करेंगे। जी हाँ गाइस, ये मैराथन सेशन चलने के बाद जहाँ पे हम फिर रिवीजन सेशन करेंगे। जी हाँ गाइस, बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जी हाँ गाइस, और मेरा क्वेश्चन नंबर पहला आप देख सकते हैं, भारत का सर्व अधिक शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर जो होता है परम है। जी हाँ गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला है, परम सुपर कंप्यूटर का विकास जो होता है सी डी ए सी यानी पुणे में जो स्थित है इसके द्वारा किया जाता है। जी हाँ guys, super computer, super computer की बात करें तो सुपर कंप्यूटर हम उसे कहते हैं जो एक नॉर्मल कंप्यूटर होता है। अगर 10 नॉर्मल कंप्यूटर जितने कार्य करेंगे वो सुपर कंप्यूटर जो है अकेले ही उतना कार्य करता है, यानी 10 कंप्यूटर के बराबर जो है अकेला यह काम कर सकता है सुपर कंप्यूटर। जी हाँ गाइस, इसीलिए इसे नाम दिया गया है सुपर कंप्यूटर। आप समझ गए हैं? जी हाँ गाइस, ये नॉर्मल कंप्यूटर के अपेक्षा जो है अधिक शक्तिशाली होते हैं, इसीलिए सर्वशक्तिशाली कंप्यूटर जो है सुपर कंप्यूटर है। और भारत में जो है सब, सब सुपर कंप्यूटर उसे हम परम कहते हैं। जी हाँ गाइस, और इसकी जो होता है विकास कहाँ पे होता है? C D A, C D A C Pune द्वारा किया जाता है। जी हाँ गाइस, जो पुणे में है। अगला है हमारा देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा है, रैम की गणना मेगाबाइट में की जाती है। जी हाँ गाइस, रैम जिसे हम मोबाइल में जब जाते हैं दुकानों पे मोबाइल परचेस करने के लिए, वहाँ पे हम मोस्टली पहले देखते हैं क्या रैम, इसका रैम कितना है भैया, टू जी है, फोर जी है, फाइव जी है। तो इसी टाइप जो होता है वो रैम की गणना जो होती है मेगाबाइट में की जाती है। जी हाँ गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और, और रैम की जो है पूरा फुल नेम है रैंडम एक्सेस मेमोरी। जी हाँ गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आप देख सकते हैं रैम की गणना जो होती है मेगाबाइट में की जाती है और इसका फुल नेम जो है रैंडम एक्सेस मेमोरी। जी हाँ गाइस, अगला है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फोर है, 101 कीबोर्ड वाला कंप्यूटर अच्छा माना जाता है, यानी 101 की 101 जो एक कंप्यूटर के आगे जो ये कीबोर्ड होता है, इसमें जो बटनें होती हैं उन सभी बटनों को अगर काउंट करें तो 101 बटन जिस कीबोर्ड में होता है वह कीबोर्ड जो होता है कंप्यूटर का सबसे अच्छा कंप्यूटर माना जाता है। वैसे अब तो बहुत सारे कीबोर्ड आ रहे हैं, कोई विदाउट वायरलेस है यानी वो ब्लूटूथ के माध्यम से कनेक्ट हो जाते हैं, और कई तो वैसे वायरलेस होते हैं, और कई भी प्रकार के अब तो थोड़े गोले भी आते हैं, थोड़े ये लंबे भी आते हैं, स्मार्ट तरीके से अब इस कीबोर्ड को बनाया गया है। जी हाँ गाइस, लेकिन पहले में जो माना जाता है 101 के 101 कीबोर्ड वाला जो कंप्यूटर जो होता है सबसे अच्छा माना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये बहुत बार रिपीट हुआ क्वेश्चन और पूछा भी जाता है। जी हाँ, अगर आप ट्रिपल सी कर रहे हैं, ए डी सी ए कर रहे हैं, बी सी ए कर रहे हैं, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। ये Fundamental चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। वैसे भी अगर आप कोर्स ये नहीं कर रहे हैं तब पर भी आपको यह पता होना चाहिए। जी हाँ गाइस, अगला हमारा next question five number question आप देखेंगे। यहाँ पे कंप्यूटर वायरस का वायरस जो है एक प्रकार का प्रोग्राम होता है। जी हाँ, कंप्यूटर वायरस जो होता है एक प्रकार का यह प्रोग्राम होता है जो आपके मशीनों में या आपके डिवाइस में जो होता है क्या इंस्टॉल करा दिया जाता है। ये वायरस होता है, एक प्रकार का प्रोग्राम ही होता है। मानो कोई वायरस आपके कंप्यूटर में या आपके मोबाइल में जब इंटर करता है तो उसे इंस्टॉल करने के लिए वो एक प्रोग्राम इंस्टॉल जब हो जाता है किसी भी तरीके से वो इंस्टा इंस्टॉल और परमिशन मांग माँगता है, आप उसे इंस्टॉल कर लेते हो तो क्या एक प्रोग्राम के रूप में आपके मोबाइल में जो है कार्य करेगा। जैसे आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज करते हो, जैसे मान लीजिए फ़ोटोशॉप हो गया, एक्सेल हो गया, एम एस वर्ड हो गया, ये जो सब प्रोग्रामिंग जो ऐप हैं, इसी तरीके से वो भी बिहेव करेगा और जो है वो उसका कंट्रोल जो है, लेकिन इस ऐप का कंट्रोल जो है उसके पास रहेगा, यानी जिस बंदे ने आपके कंप्यूटर में जो है इस प्रोग्राम को इंटर किया है या इंटर करवाया है। जी हाँ गाइस, तो इसीलिए कहते हैं क्या कंप्यूटर वायरस जो होता है एक प्रकार का प्रोग्राम होता है जो आपके हाथ में नहीं उसके हाथ में होता है, उस बंदे के हाथ में होता है जो बंदा आपके इंस्टॉल करवाता है आप में। जी हाँ गाइस, अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, छठा नंबर क्वेश्चन है, दो दिसंबर को कंप्यूटर साक्षरता दिवस रूप के। जी हाँ गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक बार क्वेश्चन फिर पढ़ दे रहे हैं। दो दिसंबर को कंप्यूटर साक्षरता दिवस के रूप में मनाया जाता है। जी जी हाँ guys, most important question, computer साक्षरता दिवस जो होता है दो दिसंबर को मनाया जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक एम बी बराबर होता है एक हज़ार चौबीस के बी। जी हाँ गाइस, एक हज़ार चौबीस के बी। यहाँ पे के बी पी एस, जब आपका मोबाइल नेटवर्क अगर आप स्पीड जब आपकी यहाँ पे आपकी मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर जो होता है, यहाँ पे आपकी मोबाइल जब हो गई, यहाँ पे आपका जो है स्क्रीन पे यहाँ पे क्या आपका नेटवर्क का स्पीड दिखाई देता है। जब आप सेटिंग पे जा कर के वो क्लिक कर देते हो तो वो क्या होता है कि आप, आपका जो है नेटवर्क स्पीड दिखाने लगता है। यानी अगर आपका एक के बी पकड़ा है तो आपका एक के बी लिखेगा। जी गाइस, यहाँ पे के बी पी एस हम इसे जो शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं के बी पी एस। अगर मान लीजिए आपका सौ, सौ के बी पी एस पकड़ लिया है तो आपका नेट जो है बहुत फास्ट चलेगा। यानी अब तो अस्सी के बी पी एस पे चलता है, कोई चालीस के बी पी एस पे चलता है, तो वही के बी पी एस होता है। यानी अगर एक हज़ार चौबीस के बी अगर पकड़ लिए तो मान लीजिए आपका एक एम बी इस वक्त डाटा जो है, यानी एक एम बी पकड़ लिया है आपका। जी हाँ गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, यानी आपका नेटवर्क इसी पे डिपेंड करता है कि ये कितनी स्ट्रॉन्ग है, ये कितना स्ट्रॉन्ग है, के बी पी एस ये जी। जी हाँ गाइस, अगला है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप देख सकते हैं यहाँ पे समझ आएगा, समझ आ गई होगी आपको। एक एम बी जो होता है एक हज़ार चौबीस के बी के बराबर होता है, और एक जी बी की बात करें तो एक हज़ार चौबीस एम बी को जो हम एक जी बी कहते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जी हाँ गाइस, जो हम एक जी बी डाटा यूज करते हैं, जो डाटा होता है हमारा, डाटा मीन्स होता है आंकड़ा। जी हाँ गाइस, डाटा, डाटा जो होता है हमारा वो वन जी बी जो होता है वो हमारा एक हज़ार चौबीस एम बी होता है। जी हाँ गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर एक हज़ार चौबीस एम बी चाहे हम कहें चाहे एक जी बी कहें, ये दोनों एक ही बराबर है, और एक एम बी चाहे कहें चाहे एक हज़ार चौबीस के बी कहें, एक ही बराबर है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। जी हाँ गाइस, अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, यहाँ पे हम स्लाइड कर दे रहे हैं, ऊपर थोड़ा हो जाए क्वेश्चन। जी हाँ गाइस, नौ वाला क्वेश्चन आप देखेंगे, यहाँ पे हम ट्वेंटी क्वेश्चंस का जो है जिक्र करेंगे। जी हाँ गाइस, तो यहाँ पे हमारा नौ क्वेश्चन कंप्लीट होने वाला है। कंप्यूटर अशुद्धियों को हम क्या बग कहते हैं। जी हाँ गाइस, कंप्यूटर में अगर कोई भी प्रकार का वायरस आ गया या कोई भी अशुद्धि आ गई है जिसे कोई भी कार्य करने में हमें बाधित कर रही है, तो उसे हम क्या बग कहते हैं। बग, बग आप नाम सुने हो, कई फिल्मों में इसका यूज किया जाता है कि छोटे-छोटे बग जो होते हैं वायरस के रूप में आपके, जिसे हम वायरस भी कहते हैं और वो एक अलग नाम से उसे हम बग कहते हैं। जी हाँ गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला है हमारा दसवां नंबर क्वेश्चन, आप देख सकते हैं सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर जो होता है लेजर प्रिंटर होता है। प्रिंटर, जी हाँ गाइस, प्रिंटर की बात करें जिससे हम प्रिंट करके अपने फोटोकॉपी को प्रिंट करते हैं, निकालते हैं, तो इन सब में से सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर जो होता है लेजर प्रिंटर होता है। जी हाँ गाइस, इसकी क्षमता जो होती है एक ही बार में बहुत सारी कॉपियों को जो प्रिंट कर सकता है, तो इसीलिए लेजर प्रिंटर को जो होता है हम क्या सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर मानते हैं। जी हाँ गाइस, अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, सीपीयू को सीपीयू, माफ कीजिएगा, यहाँ पे सीपीयू को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। जी हाँ गाइस, सीपीयू, सीपीयू, सीपीयू ये जो बॉक्स के रूप में इसे रखा जाता है, यहाँ पे, यहाँ पे बॉक्स होता है बगल में कंप्यूटर के, जो अस्थायी कंप्यूटर होते हैं उनमें सीपीयू होता है। जी हाँ गाइस, तो सीपीयू जो होता है वो कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है, क्योंकि इसी में क्या, इसी में आप जो कंप्यूटर को परमिशन देते हो यहाँ स्क्रीन पे अपने इस कम, माफ़ कीजिएगा हम यहाँ पे इसे कुछ हटा दे रहे हैं, उसके बाद समझा रहे हैं आपको। मान लीजिए आपका यह कंप्यूटर हो गया। जी हाँ गाइस, आपका यह कंप्यूटर हो गया और यहाँ पे आपका सीपीयू है, आप समझेंगे। यहाँ पे हम जो इस कीबोर्ड के माध्यम से हम इसे जो परमिशन देंगे तो ये इससे तार में कनेक्ट रहता है और ये जब हम यहाँ पे इसे कोई परमिशन देंगे तो इस परमिशन को ये क्या कह रहा है, तो यहाँ पे से यहाँ से आता है ये क्या सीपीयू में। सीपीयू में ये प्रोसेस करता है, यानी यही इसका इसका मस्तिष्क होता कि बंदे ने क्या कहा है, क्या करने के लिए उसने परमिशन दी है हमें। तो यहाँ से आता है स्क्रीन पे, स्क्रीन से फिर आता है सीपीयू में, सीपीयू में सीपीयू में फिर प्रोसेस होता है कि वो बंदा किया क्या है जी, ऐड करने के लिए कहा है या स्क्वायर करने के लिए कहा है, ये क्या कहा है। तो यहाँ से जो है रिप्लाई आता है फिर क्या आपकी स्क्रीन पे, यानी ये एक इनपुट डिवाइस हो जाता है। कौन? कीबोर्ड हो जाता है आपका, इनपुट डिवाइस हो जाता है। माउस जो होता है ये इनपुट डिवाइस होते हैं। आउटपुट डिवाइस वो होता है जो डिस्प्ले हो गया, प्रिंटर हो गए, ये सब आउटपुट डिवाइस होते हैं। जी हाँ गाइस, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। सीपीयू जो होता है मस्तिष्क, कंप्यूटर का जो होता है मस्तिष्क कहा जाता है। जी हाँ गाइस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हम इसे हटा दे रहे हैं। जी हाँ गाइस, आप नोट कर सकते हैं, राइट डाउन कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन आप इन क्वेश्चन को याद रखेंगे। जी हाँ गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये। अगला है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, आप देख सकते हैं सी ए डी का तात्पर्य होता है कंप्यूटर एडेड डिजाइन। जी हाँ गाइस, सी ए डी, जी हाँ गाइस, सी ए डी का पूरा नाम जो होता है कंप्यूटर एडेड डिजाइन होता है। जी हाँ गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, हम स्लाइड कर देंगे थोड़ा ऊपर। जी हाँ गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या अब देख सकते हैं यहाँ पे मेरा तेरहवां नंबर क्वेश्चन है, ई व्यापार का अर्थ जो होता है इंटरनेट पर व्यापार करना। जी हाँ, ई व्यापार जिसे हम ई मेल कहते हैं, ई मेल, ई मेल, ई मेल, ई मेल का प्रयोग जो होता है कई लोग व्यापार में करते हैं, लेकिन कई लोग क्या होते हैं इसमें, इससे जो होती हैं पर्सनल चीज़ें जो होती है शेयर करते हैं ईमेल के माध्यम से। जी हाँ गाइस, तो ईमेल जो होता है या ई व्यापार का नाम होता है इंटरनेट व्यापार। जी हाँ गाइस, ईमेल जिसे हम कहते हैं उसी को हम ई व्यापार कहते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। जी हाँ गाइस, ये छोटी छोटी चीज़ें आप सबको पता होनी चाहिए। जी हाँ गाइस, आप पढ़ रहे हो, नए भी पढ़ रहे हो, लेकिन तब पर भी ये आपको पता होनी चाहिए। जी हाँ, कंप्यूटर तो, तो हर कोई यूज करता है, तो आपको इतनी सारी छोटी छोटी जानकारी है या Fundamental जो चीज़ें हैं आपको याद होनी चाहिए। जी हाँ गाइस, अगला हमारा नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, ओरेकल एक डाटाबेस सॉफ्टवेयर है। जी हाँ गाइस, ओरेकल, ओरेकल एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे देख सकते हैं ओरेकल एक डाटाबेस सॉफ्टवेयर होता है। जी हाँ गाइस, इसे हम कंप्यूटर में यूज करते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगला है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर का मुख्य पटल जो होता है कीबोर्ड होता है। जी हाँ गाइस, कंप्यूटर का जो मुख्य पटल होता है, पटल की बात करें तो क्या कीबोर्ड होता है, कीबोर्ड माउस को भी मान सकते हैं या कीबोर्ड को भी मान सकते हैं, लेकिन मुख्य पटल जो होता है अगर माउस आपके पास नहीं है तब पर भी आप कीबोर्ड से जो है कंप्यूटर चला सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास कीबोर्ड ना हो तो आप जो है माउस से भी चला सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको कुछ अलग सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होगी। जी हाँ गाइस, यहाँ पे तो आप वहाँ पे कुछ अलग सॉफ्टवेयर की जो है यूज़ करके चला सकते हैं, ऐसी बात नहीं, लेकिन आपको थोड़ा समय तब लगेगा और आपको थोड़ी परेशानियाँ झेलनी पड़ेंगी। जी हाँ गाइस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसीलिए जो कीबोर्ड को क्या मुख्य पटल माना गया कंप्यूटर का। जी हाँ गाइस, अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, तीन दशमलव दो पाँच के फ्लॉपी में, जी हाँ गाइस, तीन दशमलव दो पाँच के फ्लॉपी में एक दशमलव चार चार एम बी डाटा स्टोर किया जाता है। जी हाँ गाइस, तीन दशमलव दो पाँच के फ्लॉपी में जो होता है एक दशमलव चार चार एम बी डाटा स्टोर किया जाता है, यानी इतनी डाटा जो होती है, इतना जो होता है आंकड़ा जो होता है हम क्या स्टोर कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, कितने, तीन दशमलव दो पाँच फ्लॉपी में। जी हाँ गाइस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, I B M, I B M का पूरा नाम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन होता है। जी हाँ गाइस, आई बी एम जिसे हम आई बी एम के रूप में जानते हैं, आई बी एम, आई बी एम। जी हाँ गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन जो होती है उसे हम आई बी एम कहते हैं। जी हाँ गाइस, इंटरनेशनल, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जी हाँ गाइस, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन यानी ऐसा मशीन जो इंटरनेशनल बिजनेस में हमारी हेल्प करे उसे हम क्या आई बी एम कहते हैं। जी हाँ guys, I B M most important question है, आप देख सकते हैं, इसे राइट डाउन जरूर कीजिए, वी वी आई पी में आप इसे सेव करेंगे। जी हाँ गाइस, कुछ क्वेश्चन और हैं, हम यहाँ पे स्लाइड कर देना थोड़ा ऊपर, आप देख सकते हैं यहाँ पे। जी हाँ गाइस, अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, हार्ड डिस्क की गति जो होती है तीन हज़ार छः सौ चक्र प्रति मिनट होती है, यानी एक मिनट में जो हार्ड डिस्क होता है हमारा, जो सीपीयू में यूज किया जाता है, हार्ड डिस्क में ही सारी डाटा क्या स्टोर होती है। जी हाँ गाइस, हार्ड डिस्क वैसे मानते हैं सीपीयू, सीपीयू में ही क्या हार्ड डिस्क होता है। जी हाँ गाइस, और इसकी प्लेटें जो होती है वो सॉरी गाइस, इसकी प्लेटें जो होती हैं वो किसी धातु की बनी होती हैं, हमें याद नहीं आ रहा, लेकिन जो होते हैं इसके जो होते हैं हार्ड डिस्क की गति जो होती है वो तीन हज़ार छः सौ चक्र प्रति मिनट होती है। जी हाँ गाइस, एक मिनट में ये इतने चक्र जो है कर सकती हैं, इतने चक्र। जी हाँ गाइस, प्रति मिनट की बात हो रही है हार्ड डिस्क की। इसमें जो होती है इसे भंवर धाराओं के रूप में जो उत्पन्न होती रहती हैं। भंवर धाराओं के बारे में आप जानते हो, वो जो है इंटर में है, उसके, उसके बाद में अगर हम डिसीजन कर, डिस्कस करेंगे तो उसको भी हम बताएंगे। ओके, कहीं पे अगर उसकी ज़रूरत पड़ी तो अभी, अभी तो यहाँ पे वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए हम यहाँ पे हार्ड डिस्क की गति जो होती है तीन हज़ार छः सौ चक्र प्रति मिनट होती है। अगला हमारा नेक्स्ट नेक्स्ट है क्वेश्चन आप देख सकते हैं, कंप्यूटर स्क्रीन पर छोटी टिमटिमाती रेखा को हम कर्सर कहते हैं। जी हाँ गाइस, जो हमारे कंप्यूटर पे, जो हमारे कंप्यूटर पे, जी हाँ गाइस, जो हमारे कंप्यूटर पे छोटी सी जो यहाँ पे टिमटिमाती हुई जो क्या रेखा होती है, यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे एक नीचे होती है ना, इसे हम कर्सर कहते हैं। जी हाँ guys, cursor most important question है। यहाँ पे स्टेटस बार, यहाँ पे कुछ अलग-अलग बहुत कंप्यूटर के बारे में बहुत Fundamental चीज़ें हैं, लेकिन वो सब जो है आपको उतना जानना ज़रूरी नहीं है। लेकिन ये सब जो है एग्ज़ाम के तरीके से अगर वो पढ़ाया जाए तो वो ज़रूरी है। लेकिन आप अगर एग्ज़ाम वगैरह नहीं दे रहे हो तो आप इन सबको इस इन सबको जानते रहो, Fundamental चीज़ें हैं ये, ये सबको जानना चाहिए। जी हाँ गाइस, अगला है हमारा नेक्स्ट नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है हमारा, कंप्यूटर बंद करने की प्रक्रिया को शट डाउन कहते हैं। ये तो सब जानते हैं। जी हाँ गाइस, कंप्यूटर बंद करने की प्रक्रिया को हम क्या शट डाउन कहते हैं। जी हाँ गाइस, तो ये ट्वेंटी क्वेश्चंस हमारे कंप्लीट होते हैं। जी हाँ गाइस, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जी हाँ गाइस, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए एंड वीडियो को शेयर करिए। जी हाँ गाइस, तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद एंड जय भारत।